अभी आप आएंगे शंबू बॉर्डर से और पंजाब की तरफ से जब आप आएंगे तो आपको क्या नजर आएगा मालूम है वहाँ कीले लगा रखी है सड़क के उपर की ट्रेक्टर आएगा तो सभी ट्रेक्टरों को पंचर करेंगे मैं तो ये कहना चाहरा हूँ कि जब किसी आम इनसान के उपर मुकदमा किया जा सकता है रास्ता रोकने का तो भाई साहब मुख्या मंतरी के उपर और प्रदान मंतरी के उपर नहीं किया जाना चाहिए क्या मैं गुजारिश करूँगा इस देश के लोगों से जो अपने आपको कहते हैं उनका जमीर जिंदा है कि अपना इंटरनेट खोलिए अपना लैप्टॉप अपना मोबाइल खोलिए आप जाएए क्राइम को रिपोर्ट करने वाली वेबसाइट के उपर पुलिस की वेबसाइट के उपर और F.I.R. कीजिए ओनलाइन और दरज कीजिए अपना कंप्लेंट नमबर नोट कीजिए आउमी कठा करके उनसे पूछेंगे जब देश के लोगों के उपर मुकदमा किया जाएगा तब हम पूछेंगे के जब हमने तुमारे खिलाफ मुकदमा किया था तो तुम तुमने इस पे कितनी कारवाई की थी साड़े 600 से ज़्यादा F.I.R. तो हम लिख चुके हैं कल आपने एक काम करना है अभी से कर सकते हो ऑनलाइन आप F.I.R. कीजिए सरकार के खिलाफ कि उन्होंने रास्ता जाम कैसे कर दिया उन्होंने लोगों का आना जाना उन्होंने कैसे रोक दिया अगर किसान रोक रहा होता तो उसके उपर मुकदमा किया रहा होता और अगर सरकार रोक रहे तो सरकार के उपर मुकदमा होना चाहिए और जो इसका मुखिया है उसके ये भी तो संगठन के मुख्या के उपर मुकदमा करते हैं तो मुख्या के उपर कीजिए आपको जो लगता है कि ये मुख्या है उसी के उपर मुकदमा कीजिए